हलो एवरीवर्न, DRX Health & Beauty Family में एक बार फिर से आपका स्वागत है आज इस वीडियो में हम सिपलोक्स दी ऑप्टिक आई इयर डॉप्स के बारे में कम्प्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं जैसे इसका इस्तेमाल आखो एवंकानों के किन-किन बीमारियों के इलाज के लिए किया जाता है इसका कैसे उपयोग किया जाता है, इसके उपयोग से आपको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकता है साथ ही साथ जानेंगे कि इसका composition क्या है इसका price क्या है और इसको कौन सी company बनाती है इसे पहले आप हमारे वीडियो को like and share करना न भूलें और यह आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है और यह drop 10 ml की quantity में आती है जो आपको किसी भी medical store पर 57 रुपीज यानि 57 रुपे में बहुत असानी से मिल जाती है सिप्लोक्स दी आप्टिक डॉप्स के composition की बात करें तो इसमें सिप्रोफ्लोक्ससीन, डेक्सो मेतासोन एवं हाइड्रोक्सी प्रोपाइल मेथाईल से लिलोज का इस्तिमाल किया गया है सिप्रोफ्लोक्ससीन एक antibiotic medicine है जो bacteria के infection को समप करता है और bacteria को मारता है डेक्सा मेतासोन एक esteride है जो सूजन लालिमा एवं allergy को ठीक करती है और इसमें मौझूद है ड्रोक्सी प्रोपाइल मेथाईल से लिलोज एक lubricant है जो आँखो के dryness को कम करता है इसमें एज़ा प्रिजर्वेटिव बेंजल कोनियम क्लोराइड का इस्तिमाल किया गया है कि खुजली हो रही है या आँकों में जलन हो रहा है या आपके कानों में कोई infection हो गया है या आपके कानों में गाहाओ हो गया है तो आप इसके इलाज के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं आइए जानते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे करने चाहिए आप इसका इस्तेमाल 2-3 बूद दिन में 2-3 बार कर सकते हैं या आपने डॉक्टर के दिसा निर्देसों के अनुशार इसका उपयोग कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल हमेसा बाहरी उपयोग के लिए यानि external use के लिए किया जाता है Ciplex D drops के इस्तेमाल से होने वाले side effect की बात करें तो समानेता इसके इस्तेमाल से आपको जलन खुजली यह उमलालिमा जैसी problems हो सकती है यदि यह सी कोई भी problem हो तो आप इसका इस्तेमाल बंद कर दें और अपने डॉक्टर से इसके बारे में सला लें एक कुछ जानकारिया थे ही Ciplex D optic Eye Ear Drops के बारे में आसक करते हैं कि आपको अच्छी लगी होंगी और यदि आपके कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं हम आपके सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिस करेंगे और साथी साथ यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें खुश रहिए स्वास्त रहिए थेंक यू सो मच